एक बंदे को उसकी कंपणी बेचने के बाद एक हजार करोड मिला था उसने वो सारा पैसा अलग-अलग बिजनस में लगा दिया और खुद रेंट से रहने लगा कोई पागली कर सकता है न ऐसा क्योंकि कोई नॉर्मल इंसान होता तो गाड़ी बंगला खरीदने में ही बहुत सारा पैसा खर्च कर देता ये पागल इंसान और कोई नहीं इलॉन मस्क है जो कि आज वर्ल्ड की कई लीडिंग कंपनीज का मालिक है और आज इसकी नेट वर्थ है एक लाग चालीस उजार करोड और ये सब उसके पागल पन उसकी जित का ही नतीजा है क्योंकि बेड के साथ चलना तो बहुत आसान है पर पागल पन ही चाहिए बेड से हट कर कुछ करने के लिए जिस बंदे को कभी उसकी भारी आवाज की वज़र से रेडियो से रिजेक्ट कर दिया गया था उसने जित पकड़ी और वो मुकाम हासिल किया जिसके कई लोग सिर्फ सपने ही देखते है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ आमिताब बच्चन की उनकी पहली सुपर इट मूवी जंजिर आने से पहले उनकी सत्रा मूवीज फ्लॉफ हो चुगी थी फिर भी उन्होंने अपनी जित नहीं चूड़ी और आखिर कर गामियाभी को भी इनके जित के आगे चुखना बढ़ा विराट कोली का भी एक ऐसा ही किस्सा है जो कि क्रिकेट की लिए उसका पागल पन उसकी जित को बया करता है 2006 की बात है विराट करनाटका में रंजी खेल रहा था और पहले दिन 40 रन बना कर वो नौट आउट रहा शामकों के घर से खवर आई कि उसके पापा की डेथ हो गई है सबने एकस्पेक्ट किया कि विराट तुरंद घर के लिए निकलेगा कोश ने तो यहां तक डिसाइड कर लिया था कि उसकी जगा पर और कोन खेलेगा पर दूसरे तिन विराट बल्ला लेके स्पीच पे खड़ा था और इस हालात में उसने सेंचुरी लगाई और अपने टीम को जिता कर ही वो अंतीम संसकार के लिए निकल गया इसे पागलपन नहीं तो और क्या कहेंगे लाखों में किसी एक के पास ही ऐसे जिद ऐसा पागलपन होता है और वही कुछ हटके कर जाता है दिन का 15-15 घंटा काम करने के लिए सिर्फ एनरजी नहीं बलकि उस काम को करने के लिए वो जिद वो पागलपन होना चीए क्योंकि ऐसे जिद्धी ऐसे पागल लोग परसिंटेज में नहीं नमबस में होते है ऐसी एक जिद और पागलपन से भरी होई कहानी है दशरत मांजी की जोकि अपनी पत्नी को टाइम पर हॉस्पिटल ना पहुंचा पाए क्योंकि उनके गाव से हॉस्पिटल के बीच एक बहुत बड़ा पहाड था और उसी वज़े से उनके पत्नी का तेहान्थ हो गया बंदे को गुस्ता आ गया और इसी गुस्ते को उसने अपनी जिद में बदल दिया और इस बंदे ने केवल छैनी अटोड़े से बाइस साल में पचपन किलोमेटर का पहाड दोड़ दिया ये पागलपन नहीं तो क्या है ऐसी जिद तब पैदा होती है जब दिल टूटता है कुछ लोग तो इसमें बिखर जाते है पर जो इस दर्द को इस गुस्से को जिद में बदल देता है उस बंदे को रोकना ना मुमकिन है वो पागलपन ही है जब लोग ट्रिप्स प्लांट कर रहे होते है और कोई बंदा अपना एम्पायर खड़ा करने के लिए प्लांस बना रहा होता है जब सब नौकरी डूणने के चक्कर में होते है तब कोई पागल नौकरी देने की सोचता है और ऐसी पागल आगे जाके बिल गेट्स स्टीव जॉब्स बनते है ये पागल सकसेस के लिए हमेशा भूके होते है ये कभी सैटिस्फाई नहीं होते यही पागल पन यही जिद ये ना तो इन्हें सोने देती है और ना ही रुपने देती है एक जिद्धी इंसान कभी भी शांत नहीं बैठेगा हजार बार फेलोगा वो पर उसके जिद उसका पागल पन उसे और एक बार ट्राय करने पर मजबूर करेगा और ये तब तक मजबूर करेगा जब तक सफलता इसके सामने गोटने ना तेक दे और यही पागल इन्सान यही जिद्धी इन्सान इत्यास बना देता है